नमस्कार, स्वागत है आप सभी का Ayushman Bhava में। मैं हूं Preeti Singh. आज अपने कार्यक्रम में हम बात करेंगे किडनी की सेहत की। किडनी हमारे शरीर का सबसे अहम अंग है और अगर इसे थोड़ा भी नुकसान पहुंच जाए तो हमारी बॉडी का सारा सिस्टम एक तरह से गड़बड़ हो जाता है। किडनी खून को साफ करती है और बॉडी से टॉक्सिन्स को बाहर निकालती है। अगर किडनी बॉडी से टॉक्सिन निकालना बंद कर दे तो हमारा शरीर बीमारियों का घर बन सकता है। किडनी ब्लड को साफ करती है, शरीर से अतिरिक्त पानी को फिल्टर करती है, ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में भी मदद करती है। और किडनी की खराबी होने पर लाल रक्त कोशिकाओं के उत्पादन के साथ साथ हड्डियों के स्वास्थ्य पर भी असर पड़ता है। अच्छी सेहत के लिए किडनी का हेल्दी होना बेहद ज़रूरी है। तो किडनी को सेहतमंद बनाए रखने के लिए क्या करें उपाय, इस पर आज हम करेंगे Ayushman Bhava में चर्चा। और इस पर बातचीत के लिए हमारे साथ स्टूडियो में तीन स्वास्थ्य विशेषज्ञ मौजूद हैं जो अलग अलग पैथी से जुड़े हुए हैं। हमारे साथ हैं एलोपैथी विशेषज्ञ डॉक्टर हिमांशु शेखर महापात्रा, जो कि एचओडी हैं डिपार्टमेंट ऑफ नेफ्रोलॉजी आरएमएल हॉस्पिटल। आपका बहुत बहुत स्वागत है डॉक्टर हिमांशु महापात्रा। साथ ही मेरे साथ आयुर्वेदिक विशेषज्ञ डॉक्टर परमेश्वर अरोड़ा जुड़े हुए हैं, एमडी आयुर्वेदा है, चीफ फिजिशियन अथ आयुर्धाम। इसके अलावा मेरे साथ होम्योपैथी विशेषज्ञ डॉक्टर रोजा वाराणसी जुड़ी हुई हैं, scientist three, central council for research in homeopathy. आपका भी बहुत बहुत स्वागत है। इस बार हमने देखा हाल ही में किडनी दिवस मनाया गया और जो किडनी दिवस की थीम रही वो kidney health for all, preparing for the unexpected, supporting the vulnerable. Bharat में अगर देखा जाए तो लगातार किडनी के जो मरीज हैं उनकी संख्या बढ़ती जा रही है। दुनिया भर में 90 करोड़ से ज्यादा लोग किडनी की बीमारी से पीड़ित हैं और हर 10 में से एक वयस्क व्यक्ति को किडनी की बीमारी हो सकती है अगर उसे बिना इलाज के छोड़ दिया जाए। इसलिए किडनी की सेहत को लेकर जागरूकता बेहद जरूरी है। किडनी हमारे शरीर में सफाई का काम करती है। किडनी मानव शरीर से गंदगी बाहर निकालने वाले सिस्टम का एक बहुत अहम हिस्सा है। दोनों किडनियों में खून साफ होता है। हमारी किडनियों में लाखों मिनी फिल्टर होते हैं जिन्हें नेफ्रॉन्स कहते हैं, जो पूरी जिंदगी खून साफ करने का काम करते हैं। किडनी में होने वाली सफाई सिस्टम के कारण हमारे शरीर से हानिकारक केमिकल्स पेशाब के साथ बह जाते हैं। हमारी दोनों किडनी बीन के आकार की होती हैं और हमारी पसलियों के बीच में सुरक्षित रहती हैं। किडनी के अन्य कामों में लाल रक्त कण का बनना और फायदेमंद हार्मोन्स रिलीज करना शामिल है।
किडनियों के जरिए रिलीज किए गए हार्मोन्स के द्वारा ब्लड प्रेशर नियंत्रित किया जाता है और हड्डियों के लिए बेहद जरूरी विटामिन डी का निर्माण होता है। इसके अलावा किडनी शरीर में पानी और अन्य जरूरी तत्व जैसे मिनरल्स, सोडियम, पोटेशियम और फास्फोरस का रक्त में संतुलन बनाए रखती है। हालांकि उम्र बढ़ने पर किडनी की कार्यशीलता भी प्रभावित होती है, लेकिन कुछ ऐसे कारण होते हैं जिनसे समय के पहले ही किडनी से जुड़ी समस्याएं सामने आ सकती हैं। ये समस्याएं कुछ कारणों से हो सकती हैं, जिनमें किडनी की बीमारियों से जुड़ा पारिवारिक इतिहास, Diabetes, हाई ब्लड प्रेशर, नशा करना और अधिक वजन शामिल हैं। इन समस्याओं का समय पर समाधान बेहद जरूरी है। अक्सर किडनी से जुड़ी समस्याएं बहुत बाद में पता चलती हैं, तब तक स्थिति काफी गंभीर स्वरूप ले सकती है। तो आखिर किडनी को कैसे रखें सेहतमंद, आज करेंगे इस पर चर्चा। और हमारे जो नंबर्स हैं वो लगातार टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आप इन नंबर्स पर कॉल करके अपने जहन में जो भी सवाल हैं किडनी की सेहत को लेकर वो हमसे पूछ सकते हैं। तीन स्वास्थ्य विशेषज्ञ मौजूद हैं आपके सवालों के जवाब देने के लिए। डॉक्टर हिमांशु शेखर, शुरुआत आपसे करूंगी। मोटे तौर पर हमने समझाने की कोशिश की कि किडनी का काम क्या होता है। मैं चाहूँगी थोड़ा आप और विस्तार से बताइए कि किडनी क्यों शरीर का बहुत ज़रूरी अंग माना जाता है।
आपने तो सारे बता चुके हैं और उससे ज़्यादा मैं ये बताऊंगा जो एसिडोसिस, जो एसिड जो होता है, एसिड को कंट्रोल करने के लिए बहुत ही अहम भूमिका करते हैं।
जी।
जैसे कि ब्लड प्रेशर, ब्लड प्रेशर, vitamin D का जो बोन सख्त करना, हेमोग्लोबिन बढ़ाना, क्योंकि एरिथ्रोपोइटिन एक हार्मोन जो सिक्रेशन होता है वहीं से किडनी से, अगर इसी की वजह से हेमोग्लोबिन का मात्रा एक बैलेंस मात्रा में रहता है तो जनरल हेमोग्लोबिन और ब्लड प्रेशर, बोन और एसिडोसिस एंड वाटर एक्सक्रिएशन, वो सबसे बड़ा इंपॉर्टेंट है। जो अगर पानी अगर एक्सक्रीशन नहीं होगा, टॉक्सिन एक्सक्रीशन नहीं होगा तो हमारा शरीर में फूल जाएगा। तो ये बहुत ही अहम काम है। इसका साथ साथ जो टॉक्सिन्स, यूरिया, Creatinine, बहुत सारे मिडिल मॉलिक्यूल जो कहते हैं वो सारे एक्सक्रीशन हो जाता है। इसी की यही मैं अहम भूमिका है किडनी का।
बिल्कुल। डॉक्टर परमेश्वर अरोड़ा, जब मैंने आंकड़ों की बात की और हमने देखा कि स्थिति बहुत ज़्यादा सिर्फ भारत ही नहीं दुनिया भर में भी गंभीर है और भारत में बहुत तेज़ी से जो लोग हैं वो किडनी की बीमारियों से ग्रस्त होते जा रहे हैं, बड़े कारण क्या मानते हैं आप?
देखिए, सबसे पहले तो मुझे लगता है कि जो आज केमिकल मेडिसिन्स का इंटेक है तो ये सब जो है किडनी के लिए बहुत घातक है, क्योंकि हम सब जानते हैं कि मेडिसिन्स जो हम लेते हैं वो बेसिकली उनका एक्सक्रीशन जो है वो किडनी के माध्यम से ही होता है। हमारी जो किडनी है जब वो बहुत अधिक एक्सपोज्ड होते हैं केमिकल्स से तो डेफिनेटली वहाँ के नेफ्रॉन्स डैमेज होते हैं और जितने नेफ्रॉन्स डैमेज होते जाते हैं उतना हमारी kidney failure की तरफ जाती है। तो सबसे बड़ा कारण है कि केमिकल मेडिसिन्स का बहुत अधिक लिया जाना और अनफॉर्चुनेटली आज हम छोटी सी बीमारी के लिए, हमें थोड़ा सा सिर दर्द हुआ हम Pain किलर खा लेते हैं, हमें बुखार हुआ इमीडिएटली हम जो है एक एंटीपायरेटिक मेडिसिन खा लेते हैं। ये जो मेडिसिन का लेना है ये बहुत बड़ा एक बड़ा कारण है जो किडनी को ख़राब कर रहा है। नंबर दो, आपको हैरानी होगी कि पेट का खराब होना, यानी कि जो अपच इंडाइजेशन की प्रॉब्लम है, वो भी किडनी को खराब करने में दूसरा सबसे बड़ा कारण है। नंबर तीन, पानी का अधिक पिया जाना। आज के टाइम पे एक प्रचलन हो गया है कि if you want to detox your body you drink maximum possible water. तो मैं आज आपके माध्यम से लोगों को बताना चाहता हूं कि आप किडनी को इतना ओवरलोडेड नहीं कर सकते, ना पानी से ना वर्क से। अधिक पानी का पिया जाना भी किडनी के ऊपर एक बहुत बड़ा प्रेशर है, तो उससे भी किडनी जो है प्रेशर में आकर के अपना काम करना बंद कर देती है। दूषित जल का पिया जाना, उसके बाद में इन्फेक्शंस आते हैं, कुछ ऑटोइम्यून डिजीज आती हैं, कभी-कभी स्टोन्स का बन जाना, आपकी प्रवृत्ति है स्टोन बनने की, and there may be genetic reasons also. तो एक अच्छी सी लिस्ट है, आ, ये सब हम कह सकते हैं कि किडनी के ऊपर प्रेशर है, किडनी को खराब करती है।
बिल्कुल। और डॉक्टर रोजा, अगर देखें तो 2040 तक कहा जा रहा है कि भारत में जो मौत का पांचवा प्रमुख कारण होगा किडनी से जुड़े रोग। तो तमाम कारण जो भी डॉक्टर ने बताए हैं, क्या एक तरह से जागरूकता की कमी है या अनदेखी है या इलाज सही नहीं मिलता, बड़े ऐसे क्या वजह हैं जिस वजह से मौत का इतना बड़ा कारण है?
देखिए, इतना सारा जो हो रहा है उसका मेन रीज़न है लाइफस्टाइल चेंज।
हम्म
हम अगर पूर्वजों को देखें वो किस तरीके से खाना खाते थे, उनका माइंड स्टेट कैसा था, लेकिन आज के डेट में हम देखें we are just running running and running.
हम्म
हमारा लाइफस्टाइल मॉडिफिकेशन है, हम ज़्यादा वेस्टर्नाइजेशन की तरफ जा रहे हैं। खाना हम लोग हमेशा से हम पिज़्ज़ा खाएं, बर्गर खाएं, लेकिन हम हेल्दी पौष्टिक आहार को लेने में वंचित रहते हैं, जिसके वजह से बहुत सारी बीमारियां उसके साथ जुड़ जाती हैं। Diabetes हो गया, हाइपरटेंशन हो गया, आ, काम करने का कल्चर, हम बायोलॉजिकल क्लॉक को फॉलो नहीं करते, रात को देर तक नहीं सोना, काम करना, वो सारा बॉडी में कहीं कहीं इफेक्ट करता है और इस तरीके से वो किडनी का ऊपर भी इफेक्ट करता है, जिसके वजह से ग्लोबल बर्डन ऑफ डिजीज़ में जो आप अभी बोले हैं कि लगभग आठवां रीज़न है मौत का।
हम्म हम्म
तो हमें पहले लाइफस्टाइल पर बहुत ध्यान देना चाहिए। हमारे पूर्वज जैसे फॉलो करते थे, हमें उसको दोबारा हमारे जीवन में अमल करना चाहिए।
ठीक है।
जो मैदे वाली खाना, खाने पर बहुत ध्यान देना चाहिए और जब खाना खाते हैं उस टाइम पर भी हमें
हम्म हम्म
सारे बाहर बाहरी चीज़ों से अवॉइड करना है। हम खाना खाते हैं, दिमाग फ़ोन पे रहता है, we don't focus on healthy eating, mentally भी फिजिकली भी, we are emotionally more stressed.
हम्म बिल्कुल।
तो जब इन सब चीज़ों को हम ध्यान रखेंगे, डेफिनेटली किडनी का ऊपर जो इतना आज चर्चा हो रहा है, डेफिनेटली कहीं कहीं उसको हम रोकथाम कर सकते हैं।
ठीक है।
और इन सब के लिए चाहिए अवेयरनेस।
हम्म ठीक है।
डॉक्टर हिमांशु, जब कोमॉर्बिडिटी की बात आती है, Diabetes को लेकर हम जानते हैं कि भारत Diabetes की कैपिटल कही जाती है, हाई बीपी के जो मरीज़ हैं वो भी लगातार बढ़ रहे हैं और हर उम्र में ये हो रहा है। कैसे ये कनेक्ट करता है किडनी के साथ, किडनी की सेहत के साथ?
देखिए, Diabetes और हाइपरटेंशन एक ब्लड वेसल से जाता है। एंडोथेलियम, जो ब्लड वेसल का जो एक लायर होता है, वो एंडोथेलियम वो डैमेज हो जाती है। किडनी आप देखेंगे, आपने अभी जो पहले बताया भी, जो किडनी एक ब्लड वेसल का एक गोथा है, इसको कहते हैं कैपिलरी का गोथा। जब कैपिलरी का गोथा डैमेज हो जाती है तो फिर वो किडनी डैमेज हो जाता है। Diabetes और ब्लड प्रेशर में कैपिलरी डैमेज कॉमन है, तो इसलिए Diabetes और ब्लड प्रेशर का अहम कारण है किडनी डैमेज होना। Diabetes कैपिटल आपने बोले, और एक पांचवी अगर एक को देखोगे, पाँच पाँच से एक हाइपरटेंशन भी होगा, दस से एक Diabetes होगा, पाँच से एक हाइपरटेंशन होगा। ये दोनों कारण जो कॉमन है, ये किडनी कारण का कॉमन है।
बिल्कुल, तो यानी भारत में देखें तो Diabetes और जो हाई ब्लड प्रेशर है उससे प्रभावित लोगों की बढ़ती जो संख्या है उसकी वजह से भी किडनी की बीमारियां काफ़ी बढ़ रही हैं। डॉक्टर परमेश्वर, कैसे समझें, जाहिर तौर पर कोई भी बीमारी हो, वो किडनी से जुड़ी हो या कोई भी बीमारी हो, उसे अगर समय रहते समझ लिया जाए, पकड़ लिया जाए तो एक तरह से इलाज भी आसान हो जाता है। Prevention पे भी हम आगे बात करेंगे, लेकिन थोड़ा सिम्टम्स बताइए कि किडनी की बीमारी से जुड़े सिम्टम्स क्या होते हैं।
देखिए, अक्सर आपने सुना होगा लोगों से कि जब किडनी खराब होती है और उनकी हिस्ट्री Diabetes की होती है या ब्लड प्रेशर की होती है तो हम बोलते हैं ये डायबिटिक नेफ्रोपैथी है, ये हाइपरटेंसिव नेफ्रोपैथी है, यानी कि आपको जो शुगर की दिक्कत थी, आपको जो ब्लड प्रेशर की दिक्कत थी, उसकी वजह से आपकी किडनी खराब हो गई। लेकिन मेरा अपना एनालिसिस 20 साल का ये है कि पहले इन जनरल आपकी किडनी प्रभावित होती है, आपका जो ब्लड का केमिकल कंपोजिशन है वो डिस्टर्ब होता है, एंड उसके बाद you become diabetic, you become hypertensive. तो एक बहुत ही अलग तरह का मैसेज मैं देना चाहता हूं कि when you become a diabetic patient और when you become a hypertensive patient, तो आपके दिमाग में तुरंत आ जाना चाहिए कि आपकी किडनी कहीं ना कहीं कमजोर हो रही है, अफेक्टेड हो रही है। एंड आज के टाइम पे टेस्टिंग का बड़ा प्रचलन है प्रीति, आप जानते हैं हम सब रूटीन चेकअप कराते हैं, and you will be surprise to know कि हम जब केएफटी के लिए जाते हैं, किडनी फंक्शन टेस्ट के लिए जाते हैं, तो in general we see urea normal आ रहा है, Creatinine नॉर्मल आ रहा है, तो हम बड़े खुश हो जाते हैं, सब हमारी किडनी सही काम कर रही है। लेकिन सरप्राइजिंगली एक कड़वा सच आपको बताना चाहूंगा कि जब हमारी kidney, I am talking for majority of cases, लगभग 70-80% केसेज में जब हमारी किडनी 65-70% डैमेज हो चुकी होती है, तब पहली बार यूरिया और Creatinine बढ़ करके आता है। सो, कहने का मतलब है कि यदि आपको यूरिया Creatinine नॉर्मल दिख रहा है आपकी केएफटी में, इसका बिल्कुल यह मतलब नहीं कि आपकी किडनी हेल्दी है। तो आपका Creatinine एंड यूरिया बढ़ के आना ही तब शुरू होता है जब आपके नेफ्रॉन्स 70% 80% तक डैमेज हो चुके होते हैं, एंड उस समय पहला सिम्टम आपके पास आता है, आप immediately rush to a doctor, जो किडनी के डॉक्टर होते हैं, एंड आपको पहला जो डायरेक्शन मिलता है वो ये मिलता है कि अब आप अपना लिक्विड इंटेक कम कर दीजिए, पानी कम पीजिए, जूसेस कम पीजिए, सारा मिला के 1 लीटर पीजिए।
जी,
मैं तो एक बात पूछना चाहता हूं कि जब आपको पता लग गया कि आपकी किडनी डैमेज है और 70-80%, तो वो डैमेज भी कैसा है, इरिवर्सिबल डैमेज जो ठीक नहीं कर सकता, कोई पैथी ठीक नहीं कर सकती, तो उस समय आप पानी कम कराते हैं। एंड जब आपको नहीं मालूम था आपकी किडनी लाइक 55% डैमेज थी, 50% डैमेज थी, तब आप डिटॉक्स के नाम पे और किडनी को अच्छा करने के नाम पे आप खूब पानी पी रहे होते हैं, तो वो कितना न्याय संगत है, कितना सही है। सो बेसिकली जैसा डॉक्टर साहब ने कहा कि हमें from very beginning we should be very careful for our diet, we should be very careful for our lifestyle, we should be avoiding chemical medicines, and हमको Diabetes एंड ब्लड प्रेशर होने के बाद इन मेडिसिन्स के साथ साथ किडनी को केयर करने वाली, किडनी को रेजुवनेट करने वाली वो हर्ब्स जो आयुर्वेद में है और सेफ हैं, उनको from very beginning we should start so that हमारी किडनी और खराब ना हो। मैं किडनी को ठीक करके लोगों के ब्लड प्रेशर ठीक करता हूं, लोगों के शुगर ठीक करता हूं। अदरवाइज बोलिए, हम बोलते हैं शुगर की वजह से किडनी खराब हो गई, ब्लड प्रेशर की वजह से किडनी खराब हो गई, हो सकती है, लेकिन मेजोरिटी ऑफ केसेस में पहले किडनी वीक होती है एंड उसके बाद में शुगर और ब्लड प्रेशर आता है।
जी जी बिल्कुल। आइए अब दो कॉलर हैं, उन्हें शामिल कर लेते हैं कार्यक्रम में। तरला ने हमें कॉल किया है गुजरात से और लखविंदर हमारे साथ जुड़े हैं पंजाब से। तरला जी आपका स्वागत है, पहले आप सवाल कीजिए।
हाँ नमस्कार। हाँ गुजरात से बोल रही हूँ।
नमस्कार, बताइए। जी
हाँ कितने लंबे समय तक पेन किलर लेने से किडनी डैमेज होती है? और दूसरा प्रश्न है, एक्यूट और क्रोनिक किडनी फेलियर के बारे में कुछ बताना।
ठीक है तरला जी, आपके सवाल का हम जवाब लेंगे। आ, हमारे साथ लखविंदर भी जुड़े हुए हैं, दिल्ली से जुड़े हैं, उनका भी सवाल हम पूछ लेते हैं। लखविंदर जी आपका स्वागत है कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ नमस्ते जी।
जी
मैडम मेरी एज सिक्सटी फाइव है।
जी जी, एक बार में सवाल पूछिए।
हाँ जी सिक्सटी फाइव एज है मेरी और मेरे को ना आजकल पेशाब बार बार आता है रात को।
हम्म ठीक है, कितने समय से ये हो रहा है?
ये अभी अभी हुआ है, सर्दियों से शुरू हुआ है।
ठीक है, आपने डॉक्टर को नहीं दिखाया अभी तक?
नहीं अभी नहीं दिखाया डॉक्टर को।
ठीक है, आपके सवाल का जवाब हम लेंगे। इससे पहले डॉक्टर हिमांशु, कुछ आप लखिंदर से और कुछ पूछना चाहते हैं?
नहीं, ठीक है, मैं पहला जो कॉलर का आंसर दे देना चाहता हूँ।
हाँ हाँ बताइए।
जो पहले उन्होंने एक तो पूछे जो एक्यूट किडनी डिजीज़ क्या है, क्रोनिक किडनी डिजीज़ क्या है और पेन किलर का कितना दिन खाने से होता है।
और पेन किलर्स कितने समय तक? हम्म
तो पहला एक्यूट किडनी और क्रोनिक किडनी डिजीज मैं कहता हूँ। एक्यूट किडनी ये कह जाते हैं जो अभी हुआ, दिन और हफ्ता पहले पूरा मरीज ठीक था, दिन और हफ्ता के अंदर हुआ, उसको हम एक्यूट किडनी डिजीज कहते हैं। अगर कोई भी बीमारी किडनी में तीन महीना हो गया, तीन महीना से ज़्यादा, उसको कहते हैं हम क्रोनिक किडनी डिजीज। मतलब तीन महीना मतलब उसका जो GFR, glomerular filtration rate, function करना, अगर आप सौ नॉर्मल लेंगे साठ परसेंट से कम हो गया, तीन महीना तक वो रहा, और इसका साथ साथ Urine में प्रोटीन गया, Urine में आरबीसी गया, ब्लड गया, आरबीसी मतलब ब्लड गया और Creatinine बढ़ गया। तीन महीना अगर कोई भी पेशेंट को रहा उसको हम क्रोनिक किडनी डिजीज कहते हैं। एक्यूट मतलब कारण होता है किसको गैस्ट्रोएंटराइटिस हो गया, लूज मोशन हो गया, और किसी को सांप काट लिया, उसको कोई मेडिसिन खा लिया, दवाई जो किडनी को डैमेज करता है वो मेडिसिन भी खा लिया, उस समय भी एक्यूट किडनी डिजीज होता है। और क्रोनिक किडनी डिजीज क्या है? क्रोनिक किडनी डिजीज का मुख्य कारण है Diabetes, हाइपरटेंशन। इसका साथ साथ क्रोनिक किडनी डिजीज जैसे है किसी का पथरी है, यूरिन ट्रैक्ट इन्फेक्शन है, बार बार हो गया, और किसी को ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस हो गया, और ड्रग्स जैसे डॉक्टर साहब ने बताए कोई दवाई ले लिया जिसका किडनी का सेफ नहीं है, कुछ एंटीबायोटिक्स बहुत सारे लेते हैं वो भी एंटीबायोटिक्स पे, पेन किलर, ये सारे कारण अगर लंबा टर्म लिया तो वो होता है क्रोनिक किडनी डिजीज। दूसरा क्वेश्चन, कितना परिमाण से अगर हम खाए और कौन सा एनाल्जेसिक खाए जो किडनी डैमेज होगा। देखिए परिमाण से कुछ कुछ सेफ एनाल्जेसिक होती है जो पैरासीटामॉल हम कहेंगे, वो सेफ होता है, मतलब इतना डैमेज नहीं करता है, बहुत ही कम एनाल्जेसिक होता है जो सेफ होता है। जो N S A I non steroidal anti inflammatory drugs होता है, फॉर एग्जांपल वोवेरान खा लेते हैं और कुछ ब्रूफेन खा लेते हैं, ये सारे डेफिनेटली किडनी को डैमेज करता है। लेकिन कहा गया है अगर लंबा टाइम से मतलब कम से कम छः महीना तक खाते रहेगा और इसका दो तीन ग्राम खाएगा टोटल क्वांटिटी, तब जाके किडनी का डैमेज होगा। ये मतलब नहीं है जब हम एक डोज में नहीं होगा, एक डोज में भी हो सकता है। कोई एक इंजेक्टेबल ले लिया तो एक डोज में भी किडनी डैमेज हो सकता है, तो दूसरा क्वेश्चन इनका एक कॉलर था जो बार बार फ्रीक्वेंसी Urine हो रहा है, तो ये बार बार फ्रीक्वेंसी Urine के लिए उनको पेशेंट को दिखाना जरूरी है डॉक्टर्स को, क्योंकि 55 इतना ज़्यादा उम्र नहीं है जो एक प्रोस्टेट का होना है।
हो सकता है। ठीक है डॉक्टर रोजा जी जी हाँ। हाँ।
तो सिर्फ क्वांटिटी और फ्रीक्वेंसी ये दोनों चीज़ देखना जरूरी है।
हम्म
इसका साथ अगर बार बार जनरली क्रोनिक किडनी डिजीज का अर्ली सिम्टम्स माना जाता है, किसी को रात में ज़्यादा पेशाब आएगा, ये क्रोनिक किडनी डिजीज का अर्ली सिम्टम है।
अच्छा।
वो पेशेंट को Diabetes का देखना चाहिए।
हम्म हम्म
Diabetes का मुख्य लक्षण है ज़्यादा पेशाब होगा, ज़्यादा भूख लगेगा, जान बिल्कुल कोई डॉक्टर का पास सही पता है, ऐसे टेलीफोनिकली ये करना, Diagnosis करना मुश्किल होगा।
यानी एक बार जांच के लिए जाना ही चाहिए ताकि सही कारण पता लग पाए कि ना बताना मुश्किल होगा। बिल, बिल्कुल। डॉक्टर रोजा, जब हम कारणों की बात कर रहे थे तो इसमें क्या हेरिडिटरी या अनुवांशिकता भी एक बड़ा कारण है? क्या ऐसा देखा गया है कि फैमिली में ही?
फैमिली हिस्ट्री, फैमिली हिस्ट्री <clears throat> बहुत बड़ा कारण है किडनी की बीमारी के लिए।
हाँ।
इसका फैमिली हिस्ट्री, Diabetes है, हाइपरटेंशन है, या फैमिली में ओबेसिटी है, जितने भी जेनेटिकली भी होता है, तो बहुत सारे कारण होते हैं किडनी डिजीज़ को आगे बढ़ाने के लिए।
हम्म,
जिसके फैमिली में क्रॉनिकली उनका किडनी स्टोन्स का भी है, तो ये सारे कारण होते हैं किडनी डिजीज़ को आगे बढ़ाने के लिए।
ठीक है, तो इसमें होम्योपैथी कैसे मदद कर सकता है?
देखिए, होम्योपैथी में हम दो तरीके से इलाज करते हैं। एक तो बीमारी हुई, उसको हम कैसे मैनेज करेंगे। होम्योपैथी का जो मेथड ऑफ प्रिस्क्रिप्शन है दैट इज़ होलिस्टिक है। हम मरीज का मानसिक स्थिति, उसकी बीमारी है, उसका लक्षण क्या है, और ओवरऑल मरीज के बारे में हम पूछताछ करते हैं। उसके बाद हम उसको एक प्रोबेबल मेडिसिन सिलेक्ट करके उसको प्रिस्क्राइब करते हैं।
हम्म।
और दूसरी बात है उसके साथ लाइफस्टाइल मैनेजमेंट करना, जो कि हर एक पैथी का अनिवार्य है, भले वो होम्योपैथी हो, एलोपैथी हो, आयुर्वेदा हो, सबको वो पेशेंट को एडवाइस करना बहुत ही ज़रूरी है।
हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन कभी-कभी होम्योपैथी में क्या होता है, जो टेंडेंसी होता है बार-बार स्टोन्स बनते हैं जो किडनी को डैमेज करता है।
हम्म।
अगर प्रॉपर तरीके दवाई खाता है, जैसे कोई भी होम्योपैथिक विशेषज्ञ के पास जाके खाता है, तो वो जो बार-बार होना रुक जाता है, जिसके वजह से किडनी, किडनी का जो आयु वो भी बढ़ जाता है।
हम्म। हम्म, ठीक है। किडनी की जब पथरी की बात हो रही है डॉक्टर परमेश्वर, तो ये भी बहुत आम सा हो गया है कि ऐसा लग रहा है कि हर दूसरे व्यक्ति को पथरी होती ही है। इसके पीछे भी वही सब कारण है जो आपने बताया पहले?
देखिए, आपको हैरानी होगी कि जब हम स्टोन्स की बात करते हैं तो स्टोन्स में भी सबसे अधिक जो कैटेगरी है वो जेनेटिक प्रीडिस्पोजिशन है, यानी कि आपको जेनेटिकली आपको टेंडेंसी है स्टोन बनने की।
हम्म।
क्योंकि आपने देखा होगा एक जनरल मिथ है कि आप जब पानी कम पीते हैं आपको स्टोन बनता है। ऐसे केसेस बहुत कम हैं, बहुत कम। आप एक व्यक्ति को स्टोन होता है, आप उसको रिकमेंड करते हैं पानी पीजिए, वो पानी खूब पीना शुरू करता है, दूसरी बार भी उसी को बन जाता है, फिर से बेचारा सर्जरी कराता है, फिर वो बहुत पानी पीता है, उसको घर से फोन जाता है ऑफिस, पानी की तीन बोतल खत्म करनी है, चार बोतल, लेकिन अनफॉर्चुनेटली वापस से उसी को स्टोन बनता है। सो जेनेटिकली जो है स्टोन का बनना सबसे बड़ी कैटेगरी है स्टोन फॉर्मेशन के लिए। पानी कम पिया जाना, ये सब बहुत छोटे छोटे कैरेक्टर्स हैं। तो यहाँ आज इस टीवी के माध्यम से मैं लोगों को कहना चाहूँगा कि पानी अधिक पीना जो है, आप इनिशियली कुछ दिन के लिए बहुत छोटे स्टोन को फ्लश आउट करने के लिए कोशिश कर सकते हैं, बट वंस वो स्टोन सेटल्ड है कहीं ना कहीं आपके यूरेटर में, पेल्विस में या किडनी में, और you are drinking too much of water, तो आप हाइड्रोनेफ्रोसिस में चले जाएंगे। रास्ते में रुकावट है and you are drinking too much of water, तो कहीं ना कहीं वो पानी पीछे पेशाब के रूप में किडनी में इकट्ठा होगा, and that situation is known as hydronephrosis. जितना हाइड्रोनेफ्रोसिस हो गया उतना नेफ्रॉन बढ़ेगा, टूटेगा, नेफ्रॉन की संख्या कम होगी एंड आपका किडनी का फंक्शन कॉम्प्रोमाइज होगा। तो एक मैसेज तो बड़ा क्लियर है कि स्टोन के पेशेंट्स पानी अधिक पी करके स्टोन्स निकालने की कोशिश बहुत समय तक तो मत कीजिए, वो आपको नुकसान करेगा। But fortunately in Ayurveda there are medicine जो आपकी स्टोन को डिजोल्व करके निकाल सकते हैं। हमारे पास पाषाण वेद है, पत्थर चट, कितने हजारों लोग हमें मिलते हैं कि साहब एक पौधा है, वो पत्ता हम खा लेते हैं जब स्टोन बनता है, महीना भर खाते हैं, फिर हमारा स्टोन खत्म हो जाता है, हम Ultrasound कराते हैं, स्टोन नहीं होता। So fortunately we have those herbs जो स्टोन को डिजोल्व करके निकाल देती हैं।
आ, मुझे ऐसा लगता है कि आयुर्वेद और काफ़ी पेशेंट्स होम्योपैथ से भी हमारे पास आते हैं कि साहब पथरी की मेडिसिन वहाँ से ली थी, निकल गया था। तो बिफोर गोइंग फॉर सर्जरी मुझे लगता है कि आयुर्वेद एंड होम्योपैथिक जो है स्टोन्स के लिए बहुत अच्छा सोल्यूशन हो सकता है। पानी जो है वो आप कुछ समय के लिए may be for a week आप पानी पीजिए। अगर आपका स्टोन तीन चार पाँच एम एम तक है और कहीं ऐसा लग रहा है कि फ्लश आउट हो सकता है तो आप कोशिश कीजिए। आप अगर किडनी स्टोन के पेशेंट हैं एंड आप लगातार पानी अधिक पी रहे हैं तो आपको पता नहीं जिस पानी को आप स्टोन को फ्लश आउट करने के लिए पी रहे हैं वही आपके किडनी डैमेज का कारण बनेगा।
कारण बन सकता है। ठीक है,
इनके साथ मैं ये कहना चाहूँगी, सीसीआरएच ने ना किडनी स्टोन्स के ऊपर काफ़ी अनुसंधान की है और ये जो अनुसंधान में बहुत अच्छा अच्छा दवाइयाँ निकला हुआ है जो हम मरीज़ को देते हैं और वाकई हमने देखा है, स्टैटिस्टिकली भी देखा है कि देने के बाद किडनी का स्टोन प्रॉपर निकला हुआ है।
हाँ हाँ, अच्छा,
और ये हम बोथ लैब बेस्ड स्टडीज़ भी किए हैं विथ गुड यूनिवर्सिटीज़, जिससे
हम्म हम्म, बिल्कुल ठीक
Preeti ji,
हम
है।
you will be surprise and you will be proud to know, अगर 10 mm तक का स्टोन है, 10 मिलीमीटर तक का स्टोन है किडनी में, तो हम लोग इन जनरल एक महीने की मेडिसिन से लगभग 80% लोगों का स्टोन हम मेडिसिन से निकाल देते हैं कि उनको कोई सर्जिकल इंटरवेंशन की जरूरत नहीं होती।
ट्रीटमेंट वाले पार्ट पे बस मैं आने वाली थी जी, निकाल चुके हैं, बिल्कुल बिल्कुल
तो डेफिनेटली हम कहना चाहेंगे आप कहीं पे भी हैं, आप आयुर्वेदिक एंड होम्योपैथिक जो हमारे एक तरह से हमारे पास दो बहुत अच्छे ऑल्टरनेटिव चीज़ें हैं, उनको आप जरूर ट्राई कीजिए before going for the surgical intervention.
बिल्कुल। और ट्रीटमेंट के पार्ट पर आगे हम और विस्तार से बात करेंगे। दो कॉलर हमारे साथ जुड़ गए हैं। नरेंद्र ने हमें गुजरात से कॉल किया है, जितेंद्र राजस्थान से जुड़े हैं। नरेंद्र जी आपका स्वागत है, पहले आप प्रश्न पूछिए अपना। नरेंद्र आप सवाल पूछ सकते हैं, बताइए। अगर आप सुन पा रहे हैं नरेंद्र तो आप सवाल पूछ सकते हैं। फिलहाल आपकी आवाज़ हम तक नहीं आ रही है। जितेंद्र हमारे साथ जुड़े हुए हैं। जितेंद्र आप बताइए आपका क्या प्रश्न है? जी टीवी की आवाज़ कम करके एक बार में अपना सवाल पूछिए जितेंद्र, बताइए। ठीक है, नरेंद्र इस समय हमारे साथ जुड़े हुए हैं और वो हमें सुन पा रहे हैं। बताइए नरेंद्र, क्या सवाल है आपका?
जितेंद्र के बोला रही हो तो।
नरेंद्र आप बताइए क्या सवाल है आपका?
हाँ जी।
जी हम सुन पा रहे हैं, बताइए।
Hello madam.
हाँ हाँ बताइए।
हेलो।
जी नरेंद्र आप सवाल पूछिए।
हाँ जी मैडम जी, मेरे को मेरे Creatinine दो है।
जी जी बताइए।
हेलो।
हाँ हाँ बताइए।
नरेंद्र, हम आपसे गुजारिश करेंगे कि आप एक बार दोबारा कॉल मिलाइए और जितने भी कॉलर्स हैं मेरी उनसे ये अपील है कि जब भी कॉल करें तो टीवी की आवाज़ को बिल्कुल बंद रखें और एक बार में अपना पूरा सवाल पूछें, इससे हमें आपका सवाल सुनने में भी आसानी होगी। डॉक्टर हिमांशु, अगर जब हम कारणों की बात कर रहे हैं और आंकड़ों की बात कर रहे हैं तो देखा गया है पिछले पाँच से सात साल में जो एक तरह से ट्रांसप्लांट हुए हैं किडनी के, वो 40 परसेंट ऐसे लोगों में हुए हैं जो 30 साल की उम्र के आसपास हैं। यानी युवाओं में भी अब जो किडनी से जुड़ी बीमारियां हैं वो तेज़ी से बढ़ रही हैं, तो उनके लिए आपको क्या सलाह है?
नहीं, बिल्कुल आपने सही कह रहे हैं, जो युवा में बढ़ रहा है तो युवा में का कॉज तो जनरली पता नहीं हो पाता है। आपको हैरान होगा जान के जे कुछ कुछ इंडिया में है, आठ पॉकेट है जहां आप देखेंगे chronic kidney disease of unknown origin. Odisha में एक जगह है, कटक डिस्ट्रिक्ट में, हमारा आंध्र प्रदेश में है, गोवा में है, महाराष्ट्र में है।
अच्छा,
हमने गए थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से भी देखे कारण जानने के लिए, वो देखे जो ज़मीन में काम करते हैं। हम इसको सोचे हैं जे जो धूप है ज़्यादा है तो पानी कम पीते हैं, ये भी एक कारण हो सकता है। जो ऑल ओवर वर्ल्ड में भी ये स्टडी किया गया है जो यही एक कारण है जो कम पानी पीने के लिए ये सारे कॉज है। इसका साथ साथ कुछ कुछ जो ज़मीन खेती में जो डालते हैं कैडमियम, फास्फोरस, उनका जो आर्सेनिक, ये सारे टॉक्सिन्स भी पाया गया स्टडी, लेकिन आज तक वो कंफर्म नहीं हो पाया। ये तो एक कारण है। दूसरा कारण जनरली साठ साल के बाद ट्रांसप्लांटेशन कम हो जाती है और बचपन में भी कम करते हैं, तो इसलिए जो मिडिल एज पेशेंट का जनरली ट्रांसप्लांटेशन का बढ़ जाती है। ग्लोमेरुलोनेफ्राइटिस, क्रोनिक इंटरस्टिशियल नेफ्राइटिस, ये दो कारण है जो जनरली युवा में कॉमन है। इसका साथ साथ आजकल यंग एज में भी Diabetes और हाइपरटेंशन भी मिला जाता है।
बढ़ गया। हम्म, बिल्कुल। और इसी वजह से पानी को लेके, क्योंकि आपने भी जिक्र किया है, आपके अनुसार क्या है पानी पीने की सही मात्रा?
मैं हमारा अनुसार पानी देखिए, पानी पेशाब को साफ मतलब सफ़ेद रखना है। आप कितना पानी पीना, ये सब हर बार क्वेश्चन आता है, हमको ज़्यादा पीना है और कम पीना है, नहीं, ऐसे परिमाण कुछ भी नहीं है। परिमाण आप पेशाब को पीला ना रखिए, पेशाब को सफ़ेद रंग रखिए।
हम्म
आप अगर दो लीटर पेशाब पीने से पेशाब सफ़ेद होता है, सफिशियंट है। आपको अगर किडनी बीमारी है, किडनी बीमारी का स्टेजेस के ऊपर डिपेंड है। फॉर एग्जांपल आपका अर्ली मतलब लेट स्टेज है, आप सूजन आ रहा है, पेशाब हो नहीं रहा है, उसमें आप ज़्यादा पानी पी नहीं सकते। अर्ली किडनी डैमेज है, उसमें आप पानी पी सकते हैं कंफर्टेबली। ऐसे पानी कितना पीना है किडनी डैमेज का ऊपर डिपेंड है, लेकिन आप पेशाब को सफ़ेद रखिए, पेशाब को पीला मत रखिए।
हम्म
पीला अगर रखेंगे, ये भी एक कारण है स्टोन बनने का भी। कॉन्सेंट्रेटेड Urine नहीं होना चाहिए, जैसे सफ़ेद कलरलेस Urine होना चाहिए।
हम्म
और ये भी नहीं आप पानी पीते जाएंगे पाँच लीटर छः लीटर, ये भी नहीं होना चाहिए।
ठीक है, आइए कॉल।
डॉक्टर प्रीति प्रीति जी, मैं भी एक क्वेश्चन सर से पूछ लेता हूँ।
जी जी हाँ हाँ,
सर बोल रहे हैं कि पानी इतना पीना है कि पेशाब साफ रहे, वाइट रहे। तो मैं मेरा रिकमेंडेशन ये है कि आ, आप लोग टेस्टिंग में Urine का नॉर्मल कलर पेल येलो क्यों लिखते हैं? आप उसको ट्रांसपेरेंट वाइट क्यों नहीं लिखवा देते, सो that कंफ्यूजन खत्म हो जाए।
नहीं नहीं, मेरे ख्याल से वो शायद ट्रांसपेरेंट वाइट नहीं कहना चाह रहे थे, जो मुझे लग रहा है।
आप नहीं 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 मैं ये कहना चाहता हूं केवल कि आप जब Urine का रूटीन चेकअप कराते हैं एंड नॉर्मल कलर की बात आती है तो सामने पेल येलो लिखा होता है, standard colour, normal standard colour is pale yellow.
hmm
So अगर एलोपैथिक डॉक्टर्स उसको क्लीन ट्रांसपेरेंट वाइट चाहते हैं तो why not to write the transparent white, why pale yellow?
हम्म हम्म
So basically मैं ये कहना चाहता हूं कि कोई व्यक्ति अगर 750 ml Urine पास कर रहा है तो उसको जितना एक दिन में नाइट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट बनता है उतना उसका एक्सक्रीट आउट होता है।
ठीक है, मुझे लगता है कि जी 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 हम्म ठीक है,
आपको पेशाब में फ्लो अच्छा होना चाहिए, पेशाब में जलन नहीं होना चाहिए एंड एटलीस्ट 750 ml, आप एक लीटर ले लीजिए, आप एक लीटर तक Urine अगर पास कर रहे हैं तो इररेस्पेक्टिव ऑफ कि आपने कितना पानी, सर्दियों में कितना पानी पीते हैं, लेकिन आपको
हम्म बिल्कुल, यानी बिल्कुल पानी की जब पानी की मात्रा की बात हो, किसी भी चीज़ को खाने की मात्रा की बात हो, तो ज़रूरत से कम और ज़रूरत से ज़्यादा, ये दोनों ही अपने आप में नुकसानदायक है और इसी बात का ख्याल पानी को लेकर भी रखना है। दो कॉलर और जुड़ गए हैं, शिवेंद्र त्रिपाठी हमारे साथ हैं और साथ ही आशीष भी हमारे साथ जुड़े हुए हैं। शिवेंद्र, आपका स्वागत है, बताइए क्या प्रश्न है आपका,
जी मैम।
बताइए शिवेंद्र, एक बार में सवाल पूछिए अपना।
जी।
हम्म
जी मैम, ये कह रहे हैं कि जैसे हमको जब हम पेशाब जाते हैं तो पेशाब बहुत स्लो मोशन में होता है, धीमे धीमे होता है। और उसके बाद में पेशाब के कुछ देर बाद मान लीजिए लगता है कि एक दो बूंदें चार बूंदें बाद में भी आती हैं, तो ये क्या समस्या हो सकती है?
ठीक है, आपकी उम्र क्या है अभी शिवेंद्र?
Thirty five year.
ये समस्या कब से है आपको?
ये पिछले तीन चार महीने से है।
ठीक है, ठीक है। डॉक्टर रोजा, आप क्या बताएंगे?
तो इसको इनको और कुछ सिम्टम्स है क्या है, तो उन सब
ठीक है शिवेंद्र, और भी कोई समस्या है क्या? डॉक्टर आपसे बात करेंगे।
क्या है, जैसे मुझे मैम एक अस्थमा की प्रॉब्लम है।
दवाइयाँ कुछ ले रहे हैं आप?
जी मैम, अस्थमा की मैं इन्हेलर्स लेता हूँ और जो मेडिसिन है एक दोनों टाइम मेडिसिन लेता हूँ।
अच्छा, आप इसका जो इनको कब से है आपको ये?
पिछले चार पाँच महीने से मैम।
चार पाँच महीने से है। और आप कहाँ काम करते हैं?
काम नहीं करते मैम, मैं पढ़ाता हूँ, तो मैं स्कूल में पढ़ाता हूँ।
स्कूल में पढ़ाते हैं। तो इसका यही है कि अगर पेशाब आपका ठीक ठाक होता है या जलन वगैरह है,
जलन कुछ नहीं होता मैम, बस स्लो होता है, स्पीड स्लो होती है।
स्पीड स्लो होती है।
और जी मैम।
पानी पीते हैं ठीक से? पानी पीते हैं जितना चाहिए?
पानी तो मैम पीते हैं, जितना पीना चाहिए उतना पीते हैं।
देखो ये कभी-कभी कॉमन होता है, अगर ज़्यादा सिम्टम्स नहीं है बार बार Urine होना, बार बार जलन होना, अगर ये सब होता है तो सभी सम इंडिकेशंस कि इसको यूटीआई हुआ है या फिर जोर पड़ना, क्योंकि उम्र उनका थर्टी फाइव ईयर्स है।
हम्म हम्म। हम्म। हम्म।
लेकिन इसका ये यही है कि एक बार जाएं, कोई भी नज़दीकी डॉक्टर के पास जाएं, एक बार रूटीन टेस्ट करा दें ताकि कुछ भी एबनॉर्मेलिटी हो तो।
बिल्कुल।
अदरवाइज़ अगर कॉमनली उनको ये हो रहा है, किसी का एक कॉमन टेंडेंसी भी होता है कि उनका Urine ऐसे ही होगा,
हम्म। लेकिन क्योंकि चार पाँच महीने से ही ये समस्या ज़्यादा है, इसलिए एक बार डॉक्टर को दिखाकर राय ले, ले लेते हैं।
चार पाँच पैसे है, तो इसलिए उनको भी डॉक्टर दिखाना ज़रूरी है।
हम तीनों पैथी का नज़रिया समझ लेते हैं। हिमांशु जी, आप क्या बताएंगे?
नहीं देखिए, अगर इनको पेशाब में रुकावट है, कह रहे वो कष्ट हो रहा है, तो इनको पहले चीज़ तो Urine का रूटीन माइक्रोस्कोपिक जांच करना, एक Ultrasound करना ज़रूरी है। Ultrasound कैसे दो बार करना है, पेशाब का मतलब पहले आ, खाली करके पेशाब का, फिर इसके बाद पेशाब भर के, तो इसमें पता चलेगा जो पेशाब खाली करने के बाद पेशाब का थाली में कितना पेशाब रह गया।
हम्म। हम्म।
इसका मतलब मुझे लगता है इसका जो पेशाब का रास्ता में कहीं ना कहीं रुकावट है।
अच्छा।
जनरली इसी एज में स्ट्रक्चर का कमन होती है, कहीं कहीं रुकावट होगा स्ट्रक्चर में, इसलिए ये सारे प्रॉब्लम है।
हम्म।
मोस्ट लाइकली ठीक होने वाला मामले, इनको दिखाना, डॉक्टर को जाके दिखाना जरूरी है। Test at least urine examination और Ultrasound ये करना बहुत ही जरूरी है।
ज़रूरी है, ज़रूरी है, बिल्कुल। डॉक्टर
बिल्कुल, देखिए डॉक्टर साहब ने बिल्कुल सही कहा कि पहले हमको इन्वेस्टिगेशन कराना ही होगा कि कोई इन्फेक्शन वहाँ पे तो नहीं है। कोई क्रॉनिक इन्फेक्शन होता है तो अक्सर बर्निंग नहीं होती, पेशाब में जलन नहीं होती, लेकिन जो आपने बताया कि फ्लो कम है और थोड़ी देर बाद फिर वापस से आपको कुछ ड्रॉप ड्रॉप करके Urine आता है, तो एक इंडिकेशन तो है कि देयर इज़ सम पैथोलॉजी, ये नॉर्मल नहीं है। तो आपको रूटीन माइक्रोस्कोप चेक कराना चाहिए, कल्चर कराना चाहिए कि इन्फेक्शन कोई हो सकता है। नंबर दो, जैसे डॉक्टर साहब ने बताया कि वहाँ पे स्ट्रक्चर की पॉसिबिलिटी है, कहीं ना कहीं रास्ते में रुकावट है, और अगर ये रूल आउट हो जाता है कि आपको कोई स्ट्रक्चर नहीं है एंड 35 की एज में भी अब प्रोस्टेट हमें देखने को मिल रही है, बड़ा अनफॉर्चुनेट है, लेकिन कम एज में भी prostate BPH benign prostatic hypertrophy देखने को मिल रही है, वो सब रूल आउट हो जाएगा जब आप Ultrasound कराएंगे और अपना Urine का रूटीन माइक्रोस्कोपिक चेक कराएंगे। अगर ये सब फॉर्चुनेटली नॉर्मल आता है तो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करता हूँ एक चंद्र प्रभावटी। इसका मतलब कहीं ना कहीं Bladder में Weakness है, वो उतना फोर्स जनरेट नहीं कर पा रहा कि आप एक बार में Urine पास कर सकें। तो ऐसे में एक बहुत सिंपल यूरिनरी रेजुवेनेटर आप कह सकते हैं, एक ताकत की गोली कह सकते हैं, बच्चों को भी देते हैं, बड़ों को भी देते हैं, बड़ी सेफ है, even if you are diabetic, blood pressure, कोई भी ले सकता है। चंद्र प्रभावटी लगभग हर आयुर्वेदिक कंपनी बनाती है, उसकी दो दो गोली सुबह शाम आप लीजिए। अगर आपको Ultrasound क्लियर है, Urine में इन्फेक्शन नहीं है, तो चंद्र प्रभावटी एक से दो महीने आप लीजिए, देखिए आपकी ये प्रॉब्लम सॉर्ट आउट हो जाएगी।
हम्म। ठीक है। अब अगले कॉलर हैं आशीष, जिन्होंने उत्तर प्रदेश से हमें कॉल किया है। आशीष जी, स्वागत है आपका, बताइए क्या सवाल है?
जी जी नमस्ते मैम।
नमस्कार, बताइए।
मेरा कहने का मतलब ये है कि ऐसा है, मेरी मदर सात आठ महीने तो कम से कम पाँच छः साल पहले गिर गई थी। इनका बीपी भी बढ़ा हुआ था, बीपी बढ़ा हुआ था, इनकी आई साइट, दोनों आंखों की आई साइट चली गई इनकी।
हम्म
अब इनका ट्रीटमेंट बरेली यूपी के विनय अग्रवाल जी से चल रहा है ब्रेन का।
जी।
अब ये 26 तारीख को घर पे गिर गई, अभी ये 26 जो गई है।
हम्म।
तो इसमें क्या हुआ कि मैंने सोचा ब्रेन से रिलेटेड है तो ब्रेन वाले डॉक्टर को दिखाया, एमआरआई करा दी, सीटी स्कैन करा दिया, सब कुछ करा दिया, सब चीज़ें नॉर्मली आई हैं।
जी। हम्म।
लेकिन ब्लड में ब्लड यूरिया ब्लड यूरिया बढ़ा हुआ आ रहा है, ब्लड यूरिया और Creatinine ये चीज़ बढ़ी हुई आ रही है। इसमें मैंने ये एसआरएल में रिपोर्ट कराई थी, कल की है ये रिपोर्ट, इनका चौंतीस हाई दिखा रहा है, eight point two twenty three और Creatinine दिखा रहा है इनका फोर पॉइंट टेन और आगे है zero point sixty one point twenty ये दिखा रहा है।
जी। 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 जी।
और ये बेन बेन क्रेट क्रेट रेटियो ये एट पॉइंट टू।
ठीक है, ठीक है, ठीक है, हम डॉक्टर से पूछ लेते हैं आशीष जी, उन्हें और कोई जानकारी चाहिए होगी तो वो आपसे बा, बात करेंगे। बताइए मैं।
हाँ देखिए, आपका अगर ऐसे Creatinine अभी बढ़ा हुआ है, अभी कह नहीं सकते हैं ये Creatinine क्योंकि पहली बार आपने किए, पहले भी हो सकता है इनका रेज हो, तो इसलिए ये ब्लड प्रेशर जो आपने बताया, ब्लड प्रेशर डेफिनेटली किडनी को डैमेज करता है। हो सकता है आपका पुराना, जैसे डॉक्टर साहब ने पहले ही बोले थे, साठ सत्तर परसेंट डैमेज ना होगा तभी भी आपका Creatinine नहीं बढ़ेगा, पता नहीं चलेगा आपको। तो हो सकता है आपका पुराना बीमारी है, अभी पता चल रहा है क्योंकि अभी आप टेस्ट कर रहे हैं। इसलिए हम सारे लोगों को एडवाइस कर रहे हैं जो चालीस साल से उम्र जिसी का भी हो, वो अपना routinely urine examination, creatinine examination हर साल को करना चाहिए।
हम्म।
अगर ब्लड प्रेशर और Diabetes है ये तो छः छः महीना में डेफिनेटली करना ही चाहिए, ये हमारा मैसेज है। आपको लगता है, मुझे लगता है आपका पहले इसका इवैल्यूएशन करना ज़रूरी है। ये Creatinine जो बढ़ा है क्या एक्यूट है और एक पुराना था अभी इससे ज़्यादा बढ़ा, इसलिए आपको Urine का एग्जामिनेशन फिर से दोबारा करना है, हेमोग्राम करना है, Ultrasound करना है, सारे जांच करने का बाद ही पता चलेगा ये आपका एक्यूट है ना एक्यूट ऑन क्रॉनिक है।
ठीक है,
तो अभी आपको डॉक्टर्स का पास जाके सलाह लीजिए, लीजिए, ले लीजिए, वो बेटर होगा।
बिल्कुल बिल्कुल, ये ज़रूरी है। और अगले कॉलर हैं शंकर, जिन्होंने दिल्ली से हमें कॉल किया है। शंकर, आपका भी स्वागत है कार्यक्रम में, बताइए क्या सवाल है, प्रश्न पूछिए। शंकर, टीवी की आवाज़ बिल्कुल बंद कर दीजिए और एक बार में अपना सवाल पूछिए।
मेरा बेटा स्वास्तिक बाईस साल का उम्र है, उसका स्टोन दो साल पहले दिखाई दिया था गॉल Bladder में। अब उसके बाद कोई दिक्कत लग नहीं रहा, ना कोई दर्द वगैरह कुछ नहीं पता नहीं लग रहा है। तो वो स्टेबल है ना खत्म हो गया, वो एक बार जानना था। दूसरी बात है, उनका पेशाब बहुत कम आता है, बहुत कम आता है पेशाब। ये भी दो साल करीब हुआ है। पहले ठीक ठाक था, पानी भी पीता था, अच्छा पानी भी कम पीता है, पेशाब भी कम आ रहा है।
ये दोनों बारे में मुझे पता करना है।
ठीक है, ठीक है।
हाँ, देखिए आपने दो अलग अलग प्रॉब्लम्स बताई। नंबर एक आपने गॉल Bladder स्टोन बताया, तो गॉल Bladder स्टोन का तो मैं बहुत स्पष्टता से कहना चाहूँगा कि आ, अगर स्टोन बड़ा है, मोर देन फाइव एम एम है, तो आपको गॉल Bladder को निकलवाना ही पड़ेगा।
हम्म
अभी हमारे नोइंगली आयुर्वेदिक ऐसी मेडिसिन नहीं है जो गॉल Bladder स्टोन को आपके निकाल देगी। सो उसमें तो आपको सर्जन से मिल करके आपको ज़रूर सलाह लेनी चाहिए। दूसरी प्रॉब्लम जो पेशाब कम आने वाली है वो गॉल Bladder स्टोन से इन जनरल मतलब 99% वो एसोसिएटेड नहीं होगी, इट्स अ डिफरेंट प्रॉब्लम. अगर आपका बच्चा बढ़िया से पानी पीता है, जब जब पानी पीना चाहिए उतना पानी पीता है, फिर भी पेशाब कम आ रहा है, तो फिर डेफिनेटली चेकअप करना चाहिए, इन्फेक्शन है क्या, कोई स्ट्रक्चर है क्या, एक Ultrasound कराना चाहिए।
हम्म
अगर फॉर्चुनेटली दोनों नहीं है और पानी ठीक पी रहा है तो एक मेडिसिन का नाम मैंने लिया है, बड़ी जनरल मेडिसिन है, चंद्र प्रभावटी, ये सबके लिए बहुत अच्छी है।
जी
आप चंद्र प्रभावटी ट्राई कर सकते हैं, नहीं तो आप किसी डॉक्टर से मिलिए। पेशाब देखिए कम आना या स्लो आना, ये बिल्कुल भी आपको इग्नोर नहीं करना चाहिए किसी को भी, कोई भी एज ग्रुप की ना हो, तो आपको ज़रूर डॉक्टर से सलाह लेनी चाहिए।
ठीक, बिल्कुल। डॉक्टर रोजा, होम्योपैथी कैसे मदद कर सकती है?
देखिए, ये गॉलस्टोन का जो बोले हैं उनको सिम्टम्स कुछ नहीं है।
हम्म हम्म
अल्टीमेटली सर्जरी ये हम भी मानते हैं, क्योंकि गॉल गॉल Bladder ऐसी जगह पे है जहाँ से स्टोन जल्दी बाहर नहीं निकलते हैं।
हम्म
बट स्टिल अगर सिम्टम्स कम है या नहीं है तो हम ट्राई कर सकते हैं होम्योपैथी में। हमारे पास कुछ सक्सेस स्टोरीज हैं जो गॉलस्टोन को डिज़ोल्व करता है या निकाल देता है।
अच्छा। हम्म
एंड खुद मेरे हस्बैंड का भी ऐसे था, लेकिन क्या हुआ कि उनका दवाई खाने के बाद ही इज़, उनका उतना कुछ प्रॉब्लम नहीं हो रहा है।
हम्म हम्म हम्म
बट स्टिल हर तीन महीने में Ultrasound करवाना है, किसी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाके सलाह लेनी है, लेकर उसको अच्छे से दवाइयाँ शुरू करनी है और हर तीन महीने में ट्रीटमेंट लेने की ज़रूरत है, Ultrasound करने की ज़रूरत है।
हम्म ठीक है।
दूसरी बात जो किडनी का बोल रहे हैं, वो खुद बोल रहे हैं पानी कम पीते हैं, तो मिनिमम जैसे आठ ग्लास पानी पीना है, कोशिश करेंगे कि वो आठ ग्लास पानी पिए थ्रू आउट द डे, ताकि उनका फिर उसको ऑब्जर्व करें कि कितना उनका Urine फ्लो कैसा है, कितनी बार वो जाते हैं, तो उसी हिसाब से फिर देखेंगे तो अच्छा रहेगा।
हम्म हम्म ठीक है। इसके अलावा डॉक्टर हिमांशु, सबसे बड़ी बात आ जाती है ऑर्गन डोनेशन की जब बात होती है। हम जानते हैं कि किडनी ट्रांसप्लांट के लिए बहुत बड़ी संख्या में मरीज़ हैं जो इंतज़ार में हैं, और इसे लेकर जो एक तरह से कालाबाजारी है उसके बारे में भी हम बहुत अच्छे से जानते हैं। तो थोड़ा बताइए किडनी ट्रांसप्लांट को लेकर भारत में किस तरह की स्थिति है, जो ट्रीटमेंट है वो कितना अच्छा मौजूद है, और इसे लेकर कई लोगों के मन में एक डर भी है, तो उसे कैसे दूर करेंगे आप?
देखिए, पहले किडनी ट्रांसप्लांट तो मैं सम, समझा दूंगा जो दो तरह होती है। एक तो लाइव रिलेटेड किडनी ट्रांसप्लांट कहते हैं, एक कार्डावेरिक किडनी ट्रांसप्लांटेशन कहते हैं। लाइव रिलेटेड मतलब भाई बहन, पति पत्नी, माँ बाप, बेटा बेटी, जो अपना रिश्तेदार जो किडनी देता है उसको लाइव रिलेटेड कहते हैं।
हम्म
कार्डावेरिक किडनी ट्रांसप्लांटेशन होता है जो for example brain dead patient, जो एक्सीडेंट हो गया, उसका ब्रेन नहीं है, ब्रेन काम नहीं कर रहा है, लेकिन Heart, लंग्स जो भी वेंटिलेटर से पेशेंट है वो अपना ऑर्गन दे सकता है। आज के दिन में लाइव रिलेटेड और काडावर दोनों ही बढ़ रहा है। ऐसे नहीं इंडिया में पहले जैसे था, आज के दिन में काफ़ी पेशेंट का बढ़ रहा है।
हम्म।
फिर भी अगर वेस्ट को हम कंपेयर करें उसकी तुलना से हमारा जो काडावर ट्रांसप्लांटेशन कम है। हमें इंडिया में ये ज़रूरत है जो काडावर लोग को जागरूक होना चाहिए जो काडावर ट्रांसप्लांट करे। काडावर ट्रांसप्लांट मतलब जो पेशेंट का ऑर्गन हमारा वेस्ट जा रहा है वो ऑर्गन दूसरा को ला के फिर हमारे जो लाइव पेशेंट को दें, क्योंकि बहुत सारे हमारा हॉस्पिटल में हमारा blood group A B O A, इसमें डेढ़ सौ पेशेंट वेटिंग है, जो पेशेंट इंतजार कर रहे हैं कोई कहीं मुझे काडावर मिल जाए, लेकिन आप मिल नहीं पा रहे।
हम्म।
ये मुख्य कारण क्या है, ये जो जागरूकता कम है।
हम्म।
जो पेशेंट किसी का भी रिश्तेदार अगर किसी को ब्रेन डेड, भगवान ना करे वो ब्रेन डेड ना हो, अगर ब्रेन डेड हो गया उसका रिश्तेदार आगे आना चाहिए, आगे आके अपना जितना भी ऑर्गन को वो डोनेट करने का सम्मति प्राप्त करना चाहिए। इसके लिए एक हमारा गवर्नमेंट ऑफ इंडिया में जो सफदरजंग हॉस्पिटल में नोटो अवस्थित है, नोटो में एक फॉर्म भी होता है जो कोई भी अगर देना चाहे, अंगदान करना चाहे, एक फॉर्म है वो खुद ही फिलअप करके दे सकते हैं, जो अंगदान का मतलब जागृति करके मैं देना का डोनेशन करने का मैं राजी हूँ, ये एक उनको एक सर्टिफिकेट भी मिल जाएगा, वो सर्टिफिकेट अपने पास रखते हैं।
हम्म। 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 बिल्कुल।
आजकल ये भी हो गया हमारा ड्राइविंग लाइसेंस पे भी वो अंगदान का विलिंगनेस ये भी आ गया आज आजकल।
हम्म। बिल्कुल मेंशन रहता है, बिल्कुल
तो ये इसलिए बहुत सारे जो जागरूकता है लोगों को और भी होना चाहिए आज।
बिल्कुल। अ, दो कॉलर और हैं, इनके कॉल्स हम ले लेते हैं। सुनीता जी ने हमें कॉल किया है। सुनीता हमारे साथ उत्तर प्रदेश से जुड़ी हैं, प्रीतम कुमार अ, हमारे साथ जुड़े हुए हैं। सुनीता जी, पहले आप अपना प्रश्न पूछिए। सुनीता जी, स्वागत है आपका, बताइए क्या प्रश्न है आपका?
हाँ जी मैम, मेरे भाई को 7.5 mm का स्टोन हो गया है और उसको Pain बहुत ज़्यादा होता रहता है।
जी। ठीक है, बताइए आगे।
भाई को Pain बहुत ज़्यादा है स्टोन की वजह से, तो क्या करना चाहिए? 7.5 mm का है, क्या ऑपरेट कराना चाहिए?
ठीक है सुनीता जी, तीनों अलग अलग पैथी के डॉक्टर्स हैं जो इस समय हमारे साथ हैं, एलोपैथी, आयुर्वेदिक, होम्योपैथी। आप बताइए किससे सलाह लेना चाहेंगी?
होम्योपैथिक मुझे आई थिंक बेस्ट लगेगा। मैं होम्योपैथिक सर से नमस्कार करना चाहूँगी और मैं अपने भाई के लिए सलाह चाहूँगी कि वो वॉक बहुत कम करता है, कहीं भी जाना होता है बाइक से ही जाता है और लेट के खाना खाता है, वो एक उसकी गलत हैबिट है।
ठीक है जी। हम्म हम्म हम्म। ठीक है।
हाँ, और अभी थर्टी फाइव ईयर्स का ही है और उसको स्टोन हो गया है, तो उसकी वजह से उसको बहुत ज़्यादा Pain होता है।
ठीक ठीक है सुनीता, आप देखिए डॉक्टर क्या कह रहे हैं। डॉक्टर रोजा बताइए, और इससे जुड़ा एक और सवाल इसी में निकल के आया है, फिजिकल एक्टिविटी का कम होना किस तरह से किडनी की सेहत पर असर डालता है?
डेफिनेटली फिजिकल एक्टिविटी कम होने से हर तरीके से टॉक्सिन्स हमारे अंदर रह जाते हैं। Excretory system is main part, kidney is the main excretory system.
हम्म
दूसरा है हमारा स्किन सरफेस।
दोनों तरीके से बॉडी के टॉक्सिन्स बाहर जाते हैं। लेकिन हम फिजिकल एक्टिविटी कम करते हैं, जिसकी वजह से पानी भी हम कम पीते हैं, आइडल लाइफस्टाइल होता है, साथ में हमारा हेल्दी फूड नहीं होता है। इन सबसे डेफिनेटली इम्पैक्ट करता है किडनी पर भी, हेल्थ के ऊपर भी, मेंटल स्टेटस के ऊपर भी। और सेकेंड है किडनी स्टोन। इन्होंने बोला इनके भाई का 7.5 mm है, प्लस Pain भी बहुत होता है।
हम्म हम्म
मैं ये जानना चाहूँगी कभी वो उन्होंने दवाई दिलवाई है, डॉक्टर के पास ले गए थे? That is the first question. अगर ले गए थे तो अच्छी बात है, अगर नहीं लेके गए थे तो नज़दीकी कोई भी होम्योपैथिक विशेषज्ञ हैं उनके पास लेके जाएं, इलाज करवाएं, क्योंकि ये जो 7.5 it is safe zone, माने अगर प्रॉपर ट्रीटमेंट कराएंगे तो निकल जाएगा, लेकिन थोड़ा सा टाइम लगता है।
हम्म हम्म अच्छा, ये हो, हो जाएगा होम्योपैथी में। हम्म हम्म
कितने टाइम पेशेंट जाता है, फॉलो करता है, और उसके साथ as per the doctor's advice क्या परहेज करना है, क्या खाना है, वो सारा ऊपर भी फोकस करना पड़ेगा, क्योंकि कुछ ऑक्सलेट स्टोन्स होते हैं जो कुछ कुछ खाने में होता है, उसको अवॉइड करना होता है।
हम्म हम्म बिल्कुल, हम्म
प्लस पानी का क्वांटिटी को रिलेटिवली पेशेंट के हिसाब से कितना पीते हैं वो सारा डॉक्टर्स बताते हैं।
बिल्कुल। हम्म
साथ में एक रेगुलर Ultrasound करवाएंगे, क्योंकि ट्रीटमेंट शुरू होने से पहले उसका 7.5 था।
हम्म यानी होम्योपैथी में अगर किसी अच्छे अच्छे विशेषज्ञ को दिखाया जाए तो इसका ट्रीटमेंट हो सकता है ये?
ठीक, सिस्टमेटिकली हाँ दिखा जाए तो वो एज पर द सिम्टम्स उनको ट्रीट करेंगे और डेफिनेटली इसमें बहुत अच्छा आपको पॉजिटिव आउटकम मिलेगा।
बिल्कुल ठीक है, बिल्कुल ठीक है। एक कॉलर और हैं, प्रीतम ने हमें कॉल किया है, बिहार से हमारे साथ जुड़े हैं। आपका स्वागत है प्रीतम, बताइए क्या सवाल है आपका?
ये हमारा ये सोचे कि हमारे हमें सिक्स एम एम का मने
स्टोन है, पथरी है,
हाँ हाँ सिक्स एम एम का था तो हम कम से कम वन मंथ हेमोपैथी का दवाई यूज़ किए थे।
ठीक है
तो मैंने लेफ़्ट साइड में थोड़ा सा कभी भी नहीं रीढ़ के हड्डी के पास जलन सी होती है कभी कभी दर्द सा होता है। क्या आपने वो ठीक हुआ है कि नहीं हुआ ये महसूस कैसे होगा?
ठीक है। एक छोटा सा कमेंट आपसे, क्योंकि होम्योपैथी ट्रीटमेंट लिया है इन्होंने, उसके बाद मैं आयुर्वेदिक।
नहीं, आपने होम्योपैथिक ट्रीटमेंट लिया था, उसके बाद क्या हुआ?
हाँ
अभी उनको क्या जलन महसूस होता है?
हाँ, ये बता रहे हैं वो।
लेफ्ट से हाँ जलन महसूस होता है।
हाँ हल्का।
हाँ हाँ, और जी
कितना एक महीना दवाई लिए हैं बोल रहे हैं, उसके बाद क्या हुआ है?
वो
Ultrasound.
Ultrasound कराएंगे, डॉक्टर के पास जाएंगे, वो जिस तरीके से एडवाइजेस बोलेंगे, जो भी
हल
ठीक है, वो करना होगा, ठीक है।
इन्वेस्टिगेशंस बोलते हैं उसको कराएंगे, ताकि पता चलेगा कि आगे क्या हुआ है।
प्रीतम, डॉक्टर जी, डॉक्टर यही बता रहे हैं कि जिस भी डॉक्टर से आप ट्रीटमेंट ले रहे हैं एक बार उनसे बात कीजिए, जो तकलीफ़ें आपको महसूस हो रही हैं उन, उनसे एक बार साझा कीजिए और जैसा वो आपको आगे बताते हैं वो आपको फॉलो करना होगा।
हाँ।
बहुत बहुत शुक्रिया जी, बहुत बहुत शुक्रिया हमें कॉल करने के लिए।
ओ ये बात है। Thank you.
डॉक्टर परमेश्वर, जो लाइफस्टाइल की बात आप लोगों ने कही है वो बहुत बड़ा कारण है, ना सिर्फ किडनी की सेहत के लिए बल्कि और तमाम बीमारियों के लिए जो लगातार हम देख रहे हैं भारत में हर उम्र के लोगों में बढ़ती जा रही है। तो क्या ऐसी डाइट है जो फॉलो करनी चाहिए किडनी की सेहत अच्छी बनाए रखने के लिए?
देखिए, डाइट की जब बात करते हैं तो किडनी क्या पूरे शरीर को ही हमें प्रीति कंसिडर करना चाहिए।
हम्म
तो मुझे ऐसा लगता है कि लोग जो है केवल एक एक जो डायमेंशन है उसी पे कंसंट्रेट करते हैं कि हमको अच्छी क्वालिटी का रॉ मटेरियल मिल जाए, अच्छी क्वालिटी की दाल मिल जाए, अच्छी क्वालिटी की हमको सब्जी मिल जाए।
हम्म
लेकिन मैं आज आपको बताना चाहता हूं कि आपको when you go for the best diet और द क्वालिटी डाइट, तो आपको पांच जो है पैरामीटर्स पे हमेशा देखना चाहिए। नंबर एक, quality of food. Number two, quantity of food, कितना खाना आपको खाना चाहिए ये भी आपको सीखना है। आपको कम भी नहीं खाना, अधिक भी नहीं खाना, आपको एडिक्वेट खाना खाना है। नंबर तीन, combination is also very important, कौन सी दो चीज़ें एक साथ खा सकते हैं, कौन सी दो चीज़ें एक साथ नहीं खा सकते। नंबर चार, खाना खाने का समय भी फिक्स होना चाहिए, बिकॉज हमारा सारा secretion, enzymatic secretion is controlled by a biological clock. ऐसा नहीं है कि जब आपको टाइम मिला आपने खाना खा लिया, रात में 12 बजे खाना खा लिया, दिन में आपका 4 बजे लंच हो रहा है। सो ये timing is also very important. And number fifth, way of eating, आपको खाना खाने का तरीका भी सही अपनाना पड़ेगा। So quality, quantity, combination, timing and way of eating. मैं आज एक टिप आपको देता हूं। आप आपके खाने के दो पार्ट होते हैं, एक सॉलिड होता है, एक लिक्विड होता है। सॉलिड से मेरा मतलब रोटी हो गया, सब्जी हो गया, आपका चावल हो गया। लिक्विड से मतलब पानी हो गया, सूप हो गया, बटर मिल्क छाछ हो गया। वो व्यक्ति जो सॉलिड को पिएगा, सॉलिड को पीने का मेरा मतलब क्या है कि आप रोटी को, सब्जी को इतना चबाएं कि जब आपका फूड पाइप क्रॉस करे तो वो एकदम लिक्विड हो जाए, तो उसे बोलते हैं सॉलिड को पीना। और पानी को खाने से मतलब है कि पानी एक सिप लेने के बाद रखिए, वापस से उठा के एक सिप लीजिए, फिर रखिए, फिर एक सिप लीजिए, रखिए, इसे कहते हैं पानी को खाना। वो व्यक्ति जो सॉलिड को पिएगा और लिक्विड को खाएगा, आप जान लीजिए उसको कभी भी इनडाइजेशन नहीं होगा, उसका पेट खराब नहीं होगा, उसकी अग्नि मंद नहीं होगी। And you will be surprise to know, आयुर्वेद में तो कहा गया रोगा सर्वे अपे मंदाग्नियो, हर रोग की शुरुआत ही अग्नि की मंदता यानी पेट की खराबी से होती है।
हम्म
तो मुझे लगता है कि केवल क्वालिटी पे मत जाइए, आपको पांचों जो पैरामीटर है, पांचों डायमेंशन जो खाने के हैं, उन पे ध्यान रखना चाहिए। And we are fortunate, आयुर्वेद में सब कुछ बहुत अच्छे से बताया गया है। दो बहुत अच्छी चीजें भी जब साथ में मिला के खाते हैं तो वो आप शरीर को खराब करती है। दही में आप नमक नहीं मिला सकते, आप आम के साथ दूध मैंगो शेक पीते हैं वो बिल्कुल भी एडवाइजेबल नहीं है, आप बनाना शेक नहीं पी सकते।
जी।
तो मैं केवल इशारा कर रहा हूं कि आज हम लोग बिल्कुल बहुत गलत ट्रैक पे जा रहे हैं, एंड दैट्स वाई हम सब बीमार हैं।
बिल्कुल जी,
तो सबसे पहले तो हमें अपना खान पान ठीक करना होगा, उसके बाद लाइफ स्टाइल की बात आएगी।
और खान पान के जो नियम हैं उन पर भी ध्यान देना होगा ताकि जो हमारा स्वास्थ्य है वो बेहतर बना रहे, अच्छा बना रहे।
बिल्कुल।
दो और कॉलर हैं, पद्मा ने हमें कॉल किया है, साथ ही सरिता ने हमें कॉल किया है और दोनों ही कॉलर हमारे साथ उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई हैं। पद्मा, आपका स्वागत है, बताइए क्या सवाल है आपका?
हेलो मुझे हेलो।
जी बताइए, सवाल पूछिए पद्मा।
मेरे Urine में जलन आ रहा है और आँख के नीचे सूजन है और मेरी माँ है उनको पाँच मतलब किडनी का निकला हुआ है।
ठीक है, ठीक है पद्मा, आपने अभी तक डॉक्टर को दिखाया है खुद खुद को?
नहीं, मैंने तो नहीं दिखाया है। कई बार इन्फेक्शन ऐसा निकलता था हल्का मेरे लिए, और माँ का तो किडनी स्टार निकल गया है।
हम्म अच्छा ठीक है डॉक्टर।
नहीं, किडनी निकल गया किस कारण से निकला है? क्या ऑपरेशन करके निकाल दिया किडनी को? मुझे मैं
नहीं नहीं, उनका चेक करवाया गया है तो डॉक्टर ने बताया कि पहले दो चेकअप में आता था दो दो, अब उनका पाँच आ रहा है।
तो क्या Creatinine पाँच आ रहा है, दो Creatinine, क्या मैं समझ नहीं आ रहा है जो क्या कहना चाहते
मतलब डॉक्टर ऐसा बोलते हैं कि इनके किडनी में इन्फेक्शन के लिए पाँच आ रहा है बार बार, पहले दो आता था।
नहीं, जो पाँच है क्या, वो पाँच है क्या?
पापा ने ऐसे किडनी का अ, मतलब प्रॉब्लम है।
नहीं, अब चाहे पाँच जो भी है, अगर Creatinine अगर हम मैं ये समझाऊँ समझूँ जो आप ये पाँच Creatinine है तो इसका मतलब माँ भी किडनी बीमारी है।
हाँ।
हाँ
हाँ हाँ।
तो जनरली देखा गया है जो किडनी बीमारी फैमिली में भी होती है, तो इसका कारण जानना जरूरी है जो ये पाँच क्यों है, दो पहले क्यों था, अभी पाँच क्यों हुआ।
हम्म।
तो आपको माँ को पहले जो बीमारी का कारण जाने और आप भी जाके दिखाइए कोई डॉक्टर को, तो कोई भी नेफ्रोलॉजिस्ट होगा उसको दिखाइए जो क्या कारण है।
हम्म
तो हम ऐसे मतलब सूजन आ रहा है तो सूजन कितना परिमाण में सूजन है वो देख के इसकी बात ही आप कह रहे हैं। पेशाब का तो जांच तो बिल्कुल ज़रूरी है आप करिए, और Creatinine बिल्कुल ज़रूरी करिए। पेशाब का जांच Creatinine करिए और डॉक्टर को दिखाइए और माँ को भी जाके दिखाइए, कारण जानना बहुत ज़रूरी है, तभी जाके इलाज हो पाएगी।
बिल्कुल, यानी हाँ, यानी सिम्टम्स अगर नज़र आ रहे हैं तो देर नहीं करनी चाहिए और अच्छे डॉक्टर के पास ज़रूर जाएं और उनसे सलाह लें।
बिल्कुल बिल्कुल।
और ख़ास तौर से जब आपकी फैमिली में भी किडनी से जुड़ी समस्या रही है तो ऐसे में आपको थोड़ा और सतर्क होना चाहिए। सरिता भी हमारे साथ मौजूद है। सरिता बताइए क्या सवाल है आपका?
जी, मुझे ये बताना था कि मेरी मम्मी को कुछ दिनों से थकावट महसूस हो रही थी।
जी।
उनकी एज सिक्सटी टू है इस समय।
हम्म हम्म हम्म
उनके लिए काफ़ी दिन से थकावट और कमजोरी महसूस हो रही थी, तो उन्होंने उनका ब्लड जांच करवाया।
जी।
अब उसमें ब्लड यूरिया जो है चौंतीस है आ रहा हाई, और क्रिएटिन भी उनका चार पॉइंट दस आ रहा है। अब हमने डॉक्टर को दिखाया, लेकिन डॉक्टर ने दवाइयाँ तो दे दी, लेकिन उन्हें भर्ती नहीं कर रहा है। लेकिन कुछ लोग कह रहे हैं कि उन्हें भर्ती करना बहुत इंपॉर्टेंट है इस समय। तो आप मुझे प्लीज़ बताइएगा कि भर्ती करना ठीक है या घर पर उनका इलाज हो सकता है।
ठीक है सरिता, डॉक्टर आप क्या सलाह देंगे?
देखिए, डेफिनेटली अगर Creatinine फोर से ऊपर जा रहा है तो उनको तो क्रोनिक किडनी डिजीज़ की पॉसिबिलिटी बहुत हाई है।
हाँ।
तो आप अगर उनको पेशाब ठीक से हो रहा है, कोई बहुत अधिक सिम्टम इस तरह का नहीं आ रहा है कि वो आ, बहुत परेशान हो रही हो, तो घर पे भी रह सकती हैं, लेकिन आपको अब प्रॉपर एक तरह से डॉक्टर से जो है ट्रीटमेंट लेना होगा।
हम्म
आप इस चीज़ को अवॉइड नहीं कर सकते। एंड एक चीज़ यहाँ बीइंग आयुर्वेदिक डॉक्टर ये कहना चाहूँगा कि अगर आपका Creatinine फाइव से नीचे है तो आप एलोपैथिक डॉक्टर के पास जाइए, देखिए वहाँ पे शुगर है, ब्लड प्रेशर है या क्या कोमॉर्बिडिटी साथ में चल रही है कि किडनी अफेक्टेड हुई है। लेकिन साइड बाय साइड वो हर्ब्स जो किडनी को रेजुविनेट करके वापस से रिवाइव कर सकती हैं, फॉर्चुनेटली वो आयुर्वेद में हैं। तो मेरा आपको ये रिकमेंडेशन है कि नंबर एक तो आपने डॉक्टर के पास सलाह में रहना है, लेकिन ये बिल्कुल ज़रूरी नहीं कि आप एडमिट करें। उनको अगर पेशाब ठीक आ रहा है तो कोई दिक्कत नहीं है, घर पर भी रह के इलाज करा सकती हैं आप, लेकिन डॉक्टर से ज़रूर मिलें, उनका रूटीन चेकअप होता रहेगा, Ultrasound होता रहेगा, कारण ढूंढा जाएगा।
जी
लेकिन एलोपैथ के साथ में अगर आप अभी आयुर्वेद भी साथ में जोड़ते हैं, दोनों चीज़ें एक साथ बहुत अच्छे से जाती हैं, कंफर्टेबली जाती हैं, तो Creatinine वापस से रिवर्स भी होता है।
बिल्कुल ठीक है, हो सकता है क्योंकि समय जी देखते हैं।
ऐसा हम लोग अपनी हर रोज की प्रैक्टिस में देख रहे हैं।
ठीक है डॉक्टर परमेश्वर, क्योंकि समय यहीं पूरा हो गया है, हमें कार्यक्रम को यहीं रोकना होगा। उससे पहले एक बहुत छोटा सा एक लाइन में कमेंट, जैसे इंटीग्रेटेड अप्रोच की बात रही है तीनों पैथी की, होम्योपैथी क्या मानता है खासकर किडनी की सेहत को लेकर?
जी ज़रूर, हम भी मानते हैं integrated approach is the era.
हम्म
Currently जितने भी बीमारियां हो रही हैं, डेफिनेटली इंटीग्रेटेड अप्रोच से क्या होता है, हम यही कोशिश करते हैं क्वांटिटी ऑफ एलोपैथी भी कम हो जाए, क्योंकि पेशेंट खा खा के कभी कभी उफ जाता है, और होम्योपैथी ऐड हुआ, कभी Ayurveda, as per choice of the patient, patient choice भी यहाँ पर ज़रूरी है करता है, तो डेफिनेटली लॉन्ग रन में जब ट्रीटमेंट होता है उसका क्वालिटी ऑफ लाइफ बढ़ जाता है।
हम्म बिल्कुल। बिल्कुल, तो ठीक है, यानी इस तरफ बढ़ा जा सकता है।
राइट।
इंटीग्रेटेड अप्रोच को लेकर अगर बात की जाए तो आपने देखा होम्योपैथी, आयुर्वेदिक और एलोपैथी तीनों ही स्वास्थ्य विशेषज्ञों ने जो ज़रूरी सलाह और सुझाव दिए हैं किडनी की सेहत को लेकर, जाहिर तौर पर आप अगर उन पर ध्यान देंगे तो किडनी रहेगी बिल्कुल सेहतमंद। इसी के साथ Ayushman Bhava के आज के अंक में फिलहाल इतना ही। मैं तीनों मेहमानों का शुक्रिया कहना चाहूँगी, डॉक्टर हिमांशु आपका, डॉक्टर रोजा आपका और डॉक्टर परमेश्वर, आप तीनों मेहमानों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे साथ इस कार्यक्रम में जुड़ने के लिए। अगले हफ्ते शनिवार के दिन हम बात करेंगे हैप्पीनेस की और जानेंगे कि आखिर खुशी है क्या, खुश रहने के राज क्या हैं और कैसे आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में खुशी को ढूंढा जा सकता है, खुश रहा जा सकता है। तो अगले हफ्ते बात होगी हैप्पीनेस की। आप इस कार्यक्रम को यूट्यूब पर भी देख सकते हैं, अपनी राय, सुझाव, प्रतिक्रिया हमारे साथ साझा कर सकते हैं, इसका हमें इंतजार रहता है। अपना अच्छे से ख्याल रखिए, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।